अस्सलाम वालेकुम welcome back to the new video. तो आज मैं आप सबके लिए गर्मियों का तोड़ यानी कि KAIRI के JUICE की रेसिपी लेके आ गई हूँ। बहुत ही मज़ेदार और मीठा खट्टा बनकर ये रेडी होता है। तो चलिए देखते हैं कैसे बनता है। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। स्टेप टू स्टेप फॉलो कीजिएगा, वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा तो आपका जूस परफेक्ट बनकर रेडी होगा। बहुत ही मज़ेदार बनकर ये रेडी होता है। यहाँ मैंने पाँच कैरी ले ली है। इसको इस तरीके से पील करेंगे, फिर हम इस तरीके से इसको नॉर्मली कट कर लेंगे, जैसे कैरी को हम कट कर लेते हैं। यहाँ देखें इस तरीके से। और यहाँ पे मैंने पानी उबलने के लिए रख दिया था। अब हम इसमें कैरी ऐड कर देंगे जो हमने कट की। सारी कैरी को हम जो है वो ऐड करेंगे, पाँच से छः मिनट उबलने देंगे। और यहाँ देखें ये उबल रही है। साथ ही साथ हम जो है वो इसकी चाश रेडी करेंगे। चाश के लिए एक कप चीनी और एक कप ही हमने पानी ले लिया था। और यहाँ पे हमारी कैरी उबल मतलब बॉईल हो चुकी है, तो हम इसको एक छन्नी में ऐड करेंगे, नीचे एक बाउल रखेंगे और इसको इस तरीके से स्पैचुला या स्पून की मदद से मैश करेंगे। यहाँ देखें इस तरीके से बिल्कुल जो है वो अच्छे से हम इसको मैश करेंगे ताकि इसका जो सारा जूस है वो हमारे बाउल में जमा हो जाए। देख सकते हैं बिल्कुल गरम गरम ही है। अच्छी तरीके से जो है वो हमें मैश कर लेना है इसको। यहाँ देखें इस तरह। और यहाँ जो है वो साथ ही साथ मेरे पास एक गट्ठी पुदीना की है, तो उसको हम जो है वो ग्राइंडर में ऐड करेंगे। थोड़ा सा पानी ऐड करने के बाद उसको ग्राइंड कर लेंगे। यहाँ देखें इस तरीके से। और अब हम कैरी की जो है वो आ, मैश कर रहे थे कैरी को, जिसमें उसी में हम इसको ऐड कर देंगे और इसको भी साथ साथ कैरी के मिक्स करते हुए यानी कि मैश करेंगे। तो पानी है जो जूस है वो बाउल में जमा हो जाए। ये देखें इस तरीके से बिल्कुल अच्छे से मैश कर लेना है। और अब हम इसको अपनी चाश में ऐड कर देंगे चीनी वाली, जो कि हमने बनाने रखी हुई थी, और इसको जो है वो अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। यहाँ देखें इस तरीके से। और अब हम इसको पकने देंगे जब तक कि ये अच्छे से पक जाए, चीनी और कैरी का जो पेस्ट है वो आपस में मिक्स हो जाए। ये देखें इस तरीके से, देखिए कितने ज़बरदस्त तरीके से पक रही है। अब हम इसमें काला नमक जो होता है वो ऐड करेंगे, तकरीबन हाफ टी स्पून, हाफ टी स्पून नमक ऐड करेंगे और इसको जो है वो अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये देखें इस तरीके से।
बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से जो है वो हमें मिक्स कर लेना है ताकि आपस में सारी चीज़ें मिक्स हो जाए, कोई भी चीज़ रह ना जाए। ये देखिए इस तरीके से मिक्स कर लिया। और अब हम इसमें वन पिंच जितना ग्रीन फ़ूड कलर ऐड करेंगे कलर के लिए, क्योंकि कैरी का कलर जो होता है वो ग्रीन होता है तो शरबत भी ग्रीन ही होगा। तो इसलिए फूड कलर ऐड करने के बाद इसको हम मिक्स करेंगे और दो मिनट तक, दो से तीन मिनट तक हम इसको पकाएंगे ताकि जो हमने कलर ऐड किया है वो अच्छे से कुक हो जाए इसमें। ये देखें दो से तीन मिनट बाद हमारी जो चाश है कैरी की वो रेडी हो चुकी है बिल्कुल। एक दो दफ़ा अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर लेंगे और फिर फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे, इसको ठंडा होने देंगे। और यहाँ देखिए ठंडी हो चुकी है बिल्कुल। तो अब हम इसको ग्लास में ऐड करेंगे। बिल्कुल थोड़ा सा हमने जो है वो इसको ऐड करना है, लाइक टू से थ्री टेबल स्पून। साथ ही साथ तुक मलंगे होते हैं जो वो ऐड करेंगे वन टेबल स्पून या जितने आपको पसंद हो। दो आइस क्यूब्स ऐड करेंगे, थोड़ा सा पानी ऐड कर लेंगे, इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। साथ ही साथ मैंने गार्निशिंग के लिए इसमें जो है वो एक मिंट रख दिया है। प्रेजेंटेशन में बहुत ही ज़बरदस्त लगता है जो। अच्छी तरीके से हमने इसको मिक्स करना है, वरना इसका टेस्ट जो है वो बिल्कुल ही अच्छा नहीं आएगा। मिक्सिंग की जो है इसमें बहुत ही अच्छी करनी है। और यहाँ देखिए हमारा जो KAIRI ka JUICE है वो बिल्कुल रेडी हो चुका है। देखा कितनी ईजी और कितनी झटपट तरीके से KAIRI ka JUICE रेडी हो गया। गर्मियों का जो है ये तोड़ है, जो जैसा कि आप सबको पता है हीट स्ट्रोक चल रहा है, बहुत ज़्यादा गर्मी है, किचन में खड़ा भी नहीं रहा जाता, तो आप इसको भी ये बहुत ही मज़ेदार बनकर ये रेडी होता है और बिल्कुल भी इसको पीने के बाद आपको गर्मी नहीं लगेगी, बिल्कुल ठंडा ठंडा महसूस होगा। तो देखा कितनी ईजिली हमारी ये रेसिपी बनकर रेडी हो गई। उम्मीद करती हूँ कि आपको रेसिपी पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, शेयर करें, कमेंट करें और ऐसी ही झटपट सी रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में अल्लाह हाफ़िज़।